Hello friends, welcome back to my channel. आज का वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाला है। एक बात मैं जो कभी नहीं कहता वो आज कहूँगा कि वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें आप मिस कर सकते हैं। आज मैं आपको वो बातें बताने वाला हूँ जो मैंने पिछले पाँच छः सालों से मार्केट में ऑब्जर्व की है और ये सीखने में मैंने बहुत ज़्यादा टाइम, एफर्ट्स और एनर्जी इन्वेस्ट की है और बहुत सारी बुक्स और बहुत सारे मार्केट हिस्ट्री पढ़ने के बाद ये बातें मुझे समझ में आई है। और बहुत से लोग हैं जो इसका बेनिफिट भी लेते हैं, जो बहुत बड़े इन्वेस्टर्स हैं, बहुत बड़े ट्रेडर्स हैं, वो इन special dates के बारे में जानते हैं और काफ़ी अच्छे से इनका वो बेनिफिट लेते हैं। लेकिन जो रिटेल इन्वेस्टर्स है या फिर रिटेल ट्रेडर्स हैं हमारे जैसे, वो बहुत ज़्यादा इसका फ़ायदा नहीं उठा पाते, इसलिए मैं ये डेट्स आपके साथ आज शेयर करने वाला हूँ। इनके बेसिस पे हमें बहुत ही बेहतरीन एज मिल जाता है ट्रेडिंग के वक्त और बहुत ज़बरदस्त प्रॉफिट हम इन डेट्स के जानकारी की वजह से ले सकते हैं, वो भी मैं आगे समझाऊंगा। तो सबसे पहले मैं आपको एक डेट बताना चाहता हूँ। और एक बात, इन डेट्स को आप लिखने की जल्दबाजी बिल्कुल मत करिए, वीडियो में मैं बाद में आपको फिर से ये डेट सब लिख के बताऊंगा। तो अभी आप सिर्फ फोकस करिए, डेट्स लिखने में जल्दबाजी मत करिए, ओके। और सॉरी फ्रेंड्स, बैकग्राउंड में आपको ज़रा चिड़ियों की आवाज़ आ रही होगी तो उसको इग्नोर करिए। एक्चुअली मेरे विंडो के पास में ही चिड़िया ने घोंसला बनाया है तो उनको मैं भगाना नहीं चाहता हूँ, तो सॉरी, उसको आप ज़रा इग्नोर करिए। सबसे पहली डेट है सेवनटीन्थ मई। सेवनटीन्थ मई अगर आप देखें 2004 सेवनटीन्थ मई को मार्केट में लोअर सर्किट हिट हुआ। लोअर सर्किट मार्केट में लगना कोई मामूली बात नहीं है दोस्तों। स्पेसिफिक स्टॉक में तो कोई भी उसको मैनिपुलेट कर सकता है, लेकिन सेंसेक्स में या फिर निफ्टी में लोअर सर्किट लगना कोई आम बात नहीं है। लोअर सर्किट हो चाहे अपर सर्किट हो। सेवनटीन्थ मई को 2004 में लोअर सर्किट लगा। उसका कारण कुछ था, अटल बिहारी वाजपेयी की उस वक्त सरकार थी, तो उनका कुछ नो कॉन्फिडेंस बिल या नो कॉन्फिडेंस वोट ऐसा कुछ हुआ था, तो उसके कारण से सेवनटीन्थ मई 2004 को लोअर सर्किट मार्केट में हिट हुआ। उसके बाद 2006 में फिर से सेवनटीन्थ मई को ही फिर से एक बार लोअर सर्किट मार्केट में लगा। उस वक्त कुछ बैंकिंग फ्रॉड ऐसा कुछ हुआ था। फिर से सेवनटीन्थ मई को ही बराबर उसी डेट पे लोअर सर्किट लगा। उसके बाद 2009 में सेवनटीन्थ, सेवनटीन्थ मई को तब शायद संडे था, कुछ हॉलीडे सेवनटीन्थ मई को था, तो तब एक दिन सिर्फ डिले हुआ, एटीन्थ मई को मार्केट में अपर सर्किट लगा। ओके, तो आप इसको कोइंसिडेंस कह सकते हैं या कुछ कह सकते हैं, लेकिन एक ही डेट में बार-बार लोअर सर्किट या फिर अपर सर्किट लग रहे हैं तो मैं इसको कोइंसिडेंस नहीं कह सकता। और उस वक्त कुछ यूपीए गवर्नमेंट को क्लियर मेजोरिटी मिली थी 2009 में, तब फिर से एटीन्थ मई को अपर सर्किट मार्केट में लगा। ओके, तो और एक बात मैं पहले ही क्लियर कर देना चाहता हूँ दोस्तों, बहुत सारे लोगों को आप ये वीडियो देख के लगेगा कि मैं एस्ट्रोलॉजी में बिलीव करता हूँ या नहीं। मैं पहले भी बहुत बार कह चुका हूँ, मैं एस्ट्रोलॉजी वगैरह या ज्योतिष भविष्य वगैरह में बिल्कुल यकीन नहीं करता हूँ, लेकिन ये कुछ डेट्स है जिनका मैंने इम्पैक्ट अपनी आंखों से देखा है, इसलिए मुझे इस पर यकीन करना पड़ा है। और इस पर यकीन करने के बाद उन डेट्स का मैंने काफ़ी अच्छे से अपनी ट्रेडिंग में बेनिफिट लिया है और अपने व्यूवर्स को भी उससे मैंने बेनिफिट दिलवाया है, वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे। तो सेवनटीन्थ में ये एक डेट है जिसके बारे में मैंने आपको बताया और इसका इम्पैक्ट भी हम देख चुके हैं। तो ऐसा हो सकता है दोस्तों कि फिर से एक बार सेवनटीन्थ मई को कोई बड़ा मूव हो, और अगर हमें ये बात पहले से पता है तो फिफ्टीन सिक्सटीन, फिफ्टीन सिक्सटीन से ही हम प्रिपेयर रहेंगे। तो उसमें हम क्या कर सकते हैं, अगर हमें आगे इंपॉर्टेंट डेट आ रही है ये पता है तो हम पहले ही हमारा कैपिटल रेडी रख सकते हैं और ट्रेडिंग बहुत कॉन्फिडेंस के साथ उस दिन अगर हम कर सकते हैं, अगर हमें कुछ अच्छा व्यू मिलता है तो। ओके, तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट अभी हम देखते हैं। निफ्टी के चार्ट पे अभी हम चलेंगे। निफ्टी पे यहाँ पे मैंने ये डेट्स मार्क की है दोस्तों, लेकिन अभी आप उस पर फोकस मत करिए। सबसे पहले आप पॉइंट देखिए, 28 अक्टूबर, ओके, ब्लड बाथ उस दिन हुआ मार्केट में। और आपको एक बात बता दूं, मैंने बहुत दिन पहले से ही वीडियो बनाना स्टार्ट कर दिया था कि 28 अक्टूबर आ रही है। तो उस डेट की स्पेशल बात यह है दोस्तों, 28 अक्टूबर या फिर पूरा अक्टूबर महीना ऐसा होता है जब मार्केट में मेजर बॉटम्स बनते हैं या फिर मेजर टॉप्स बनते हैं या फिर मेजर क्रैश और करेक्शन 28 अक्टूबर को आते हैं। तो ये बात अगर आपको पहले से पता होती है तो उसमें बेनिफिट क्या हो सकता है दोस्तों, ध्यान से देखिए। 28 अक्टूबर ये रहा, ये जो बिग कैंडल है ये 28 अक्टूबर की है। ओके, तो यहाँ से मुझे पहले से पता था, तो इसमें हमें बेनिफिट क्या हुआ, जो पोजीशंस हमने यहाँ से कैरी की थी या फिर जो पोजिशनल हमारे ट्रेड्स थे जो कॉन्फिडेंटली हमने यहाँ पे रखे थे, वो मैंने अक्टूबर महीना लगते ही स्क्वायर ऑफ कर लिए। सबसे पहली बात, मैं ये नहीं कहूँगा कि यहाँ पे टॉप पे हमने प्रॉफिट बुक किए, ये कोई नहीं कर सकता, ऐसी कोई स्ट्रेटेजी मार्केट में नहीं है जो आपको एकदम परफेक्ट बॉटम और एकदम परफेक्ट टॉप पे सेल करवा सके। लेकिन मैं आपको कहूँगा जैसे ही अक्टूबर महीना लगा यहाँ पे कहीं पे हमने प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट कर दी, तो मेरा जो पोर्टफोलियो था वो मैंने थोड़ा-थोड़ा खाली करना स्टार्ट कर लिया और बहुत सारे प्रॉफिट मैंने वहाँ पे बुक कर लिए। और मैंने अपने वीडियोस में भी बताना स्टार्ट कर दिया कि 28 अक्टूबर आ रहा है, कुछ बड़ा मूव हो सकता है, ये मैंने बहुत बार बताया। और जब ये डेट आई तो हम बिल्कुल प्रिपेयर थे। इससे बेनिफिट क्या होता है दोस्तों, जिन्होंने एवेंजर्स एंड गेम मूवी देखा होगा, ओके, एंड गेम में आपने देखा होगा जो डॉक्टर स्ट्रेंज होता है वो कुछ आ, बहुत सारी संभावनाएं देखते हैं भविष्य में जो उनकी थैनोस के साथ वॉर होने वाली होती है, उनमें सिर्फ एक दिन ऐसा होता है जब वो जीतते हैं। और अगर आपको ठीक से याद हो, जब आयरन मैन जब उनके तरफ देखता है डॉक्टर स्ट्रेंज की तरफ, और वो जब उनको इशारा करते हैं कि आज ही वो डेट है, तब वो पूरे जी जान से लड़ते हैं और तब उनकी जीत होती है। तो अगर आपको पता हो कि ये वो इम्पोर्टेंट डेट है तो उस दिन आप पूरे प्रिपेयर रहेंगे, इससे आपको बेनिफिट होगा, कॉन्फिडेंस के साथ आप ट्रेड करेंगे। और एक बात, आपने अगर मेरा वीडियो उस दिन का नहीं देखा हो ट्वेंटी सेवेंथ अक्टूबर को मैंने जो ट्रेड दिए थे वो वीडियो आप याद से देखना, एंड में मैं वो वीडियो डाल दूंगा या फिर डिस्क्रिप्शन में भी मैं उस वीडियो की लिंक दे दूंगा। उस वीडियो को आप ध्यान से देखना। मैंने बहुत ही कॉन्फिडेंस से सबके सब ट्रेड्स जो दिए थे वो सेलिंग के साइड दिए थे और मैंने वीडियो के लास्ट में ये भी बताया था कि अगर बाइंग के साइड मार्केट जाता है, ऊपर के साइड भी बड़ा मूव आ सकता है, ये मैंने कहा था। लेकिन अगर वैसा आएगा तो मैं इसको इग्नोर करूंगा, नो ट्रेडिंग डे कर लूंगा। लेकिन अगर सेलिंग के साइड मुझे अपॉर्चुनिटीज़ मिलती है तो बहुत अच्छा प्रॉफिट हमने उस दिन भी किया। ये ऐसी डेट है दोस्तों, ये अगर आपको पता होगी तो आप इसमें क्या कर सकते हैं एज अ ट्रेडर। अगर आपके पास फंड उस वक्त मैनेज नहीं है या फिर पोर्टफोलियो में आपका फंड है तो आप कुछ पोजीशंस तब काट सकते हैं और अपने पूरे क्वांटिटी के साथ आप ट्रेड कर सकते हैं। क्योंकि देखो दोस्तों, ऐसा नहीं होता है कि हम हर रोज़ पूरे कैपेसिटी के साथ ट्रेड करते हैं, ओके। हम कुछ ही पार्ट से हमारे ट्रेड करते हैं कैपिटल के, लेकिन ये कुछ ऐसी डेट्स है जब हम पूरे कैपिटल से ट्रेड करते हैं, फुल लीवरेज का यूज़ करते हैं और तभी बहुत अच्छे प्रॉफिट्स हम बना सकते हैं। ये स्पेशल कुछ डेट्स ऐसी है दोस्तों जब आप साल भर की कमाई एक दिन में कर सकते हैं, या फिर कुछ 10-12 दिन ऐसे हैं मार्केट में जो आप 10-12 महीने का प्रॉफिट कर सकते हैं कुछ ही दिनों में, ओके। और कुछ मंथ्स ऐसे हैं मार्केट में जब मार्केट बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग होता है और कुछ मंथ ऐसे हैं जब मार्केट थोड़ा साइडवेज होता है। तो ऑप्शंस में अगर आप ट्रेड करते हैं स्पेशली तो ट्रेंडिंग मार्केट की आपको ज़रूरत होती है, ये आप जानते होंगे। या फिर आप इक्विटी में भी करते हैं तो फिर भी आपको ट्रेंडिंग मार्केट की ज़रूरत होती है। वो भी मैं आपको बता दूं, जनवरी और फरवरी, ओके, ये दो महीने मार्केट ट्रेंडिंग होता है। और उसके बाद है जुलाई और अगस्त, ये दो महीने जनवरी फरवरी जुलाई अगस्त मार्केट ट्रेंडिंग होता है, ओके। तो अगर आप ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते हैं तो ये चार महीने आपका फुल सीजन है, तब आपको बाकी सब छोड़ के ऑप्शंस पे फोकस करना चाहिए, बाइंग पे। तो बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी। अभी अगर आप देखें दिसंबर जाएगा, मतलब अभी हम दिसंबर मंथ में है, तो अभी से मैंने प्लानिंग स्टार्ट कर दी है कि जनवरी फरवरी में मैं एक्टिवली ट्रेडिंग करने वाला हूँ। अगर ये मंथ्स हमें पता होते तो ये एक और एडवांटेज हमें मिलता है कि अभी मैं अपने सारे काम कंप्लीट कर लूँगा। जैसे कि आप लोग जानते हैं मैं इनकम टैक्स रिटर्न फाइलिंग करता हूँ, जीएसटी रिटर्न फाइलिंग करता हूँ, तो मैं प्लान करूँगा कि मेरे जितने भी क्लाइंट्स के वर्क अभी बाकी है तो वो मैं दिसंबर तक ख़त्म कर दूँ, ओके। और जनवरी फरवरी में पूरा टाइम मैं अपने ट्रेडिंग पे फोकस करूँ, ये मैं कर सकता हूँ। और ये हमेशा मैं करता हूँ, जुलाई अगस्त हो जनवरी फरवरी हो, मैं सारे काम छोड़ के ट्रेडिंग पे फोकस करता हूँ। और आप अगर प्रो ट्रेडर बनना चाहते हैं तो आपको भी ऐसा करना पड़ेगा, ऐसे प्लानिंग आपके ट्रेडिंग में होने चाहिए और आपका कैलेंडर जो है वो फुल्ली मार्क होना चाहिए, आपके पास वो पूरा एक प्लान होना चाहिए। तो ट्वेंटी अक्टूबर को हमने बड़ा करेक्शन देखा और उसमें एडवांटेज हमारे पास ये था कि हम उसके लिए बिल्कुल प्रिपेयर थे। और एक इम्पोर्टेंट डेट जो अभी आ रही है वो है ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर। ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर और ट्वेंटी फर्स्ट जून जो होता है दोस्तों वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है मार्केट के लिए। तब वो सोल्स्टाइस डेट होती है, यानी तब ट्वेंटी फर्स्ट जून अगर हम देखें, इक्कीस जून सबसे लंबा दिन उस वक्त पूरे साल का होता है और सबसे छोटी रात होती है। और इक्कीस दिसंबर को अगर आप देखें सबसे छोटा दिन होता है और सबसे लंबी रात वो पूरे साल की होती है। तब से प्लेनेटरी मूवमेंट्स बहुत होती है, मतलब उस दिन से प्लेनेटरी मूवमेंट्स चेंज होती है और जो उत्तरायण दक्षिणायन वहाँ से वो परिवर्तन होता है, तो वो एक डेट मार्केट में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसके बारे में मैं, मैं आपको दिखाऊंगा। लेकिन और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बता दूं, 28 अक्टूबर से जो मार्केट में गिरावट स्टार्ट हुई तब से अब आप अगर देखें, मैं बार बार सेलिंग के साइड ही कॉल्स ज़्यादा दे रहा हूँ, बाइंग के साइड में ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं हूँ। और उसका रिजल्ट भी हमने देखा, सेलिंग के साइड हमारे बहुत अच्छे टारगेट्स अचीव हुए और जब बाइंग के साइड मार्केट गया तो कुछ ज़्यादा मूव मार्केट में नहीं आया। यहाँ पे जब मार्केट में ये ग्रीन कैंडल बनी बहुत बड़ी, यहाँ से लोग बुलिश हो गए, लेकिन तब भी मैंने आपको बताया था सिर्फ ये एक ही दिन था जब मैंने बुलिश सिग्नल दिए, क्योंकि मैं जानता था यहाँ पे जो ये शेडो क्रिएट हुई थी बड़ी, उसके वजह से वो भी मैंने दिया। इतने पूरे समय में मैंने कोई बाइंग के कॉल वरना नहीं दिए थे। और जब ये बिग कैंडल बनी तब बहुत सारे लोग बुलिश हो गए कि अभी मार्केट में तेज़ी आ जाएंगी, लेकिन तब भी मैंने क्लियरली बताया था कि ये एक बुल ट्रैप मुझे नज़र आ रहा है और सारे बुल्स को ट्रैप किया गया। उसके बाद दूसरे ही दिन और अच्छी से गिरावट मार्केट में आई। तो ये मुझे क्यों पता था दोस्तों, क्योंकि यहाँ से अभी जो ये डाउन ट्रेंड फॉर्म हो रहा है, मुझे ये पता है कि ये ट्रेंड अगर रुकेगा तो ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर के आसपास रुकेगा। ओके, ये इन डेट्स की खासियत है। अगर अब मुझे पता है अगर इस ट्रेंड को रिवर्स होना है, फिर से अपसाइड जाना है, तो इसका बॉटम इसी दो चार दिन के अंदर कहीं पे बनेगा, तो तब तक मैं बाइंग के लिए प्लान नहीं करूँगा। जो लोग लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट भी कर रहे हैं उनको भी ये ज़रूरी है। बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे इन्वेस्ट किया, बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे इन्वेस्ट किया लॉन्ग टर्म के लिए, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना मैंने अभी स्टार्ट नहीं किया है, क्योंकि हमारे पास ये एडवांटेज है। मुझे पता है बॉटम कहीं यहाँ पे यहाँ पे कहीं बन सकता है, तो इसलिए मैं वेट करूँगा। और कुछ इंपॉर्टेंट डेट है दोस्तों जो कि है 22 सितंबर और ट्वेंटी मार्च। यहाँ पे जो होता है इक्विनॉक्स होता है, यानी ट्वेंटी मार्च और 22 सितंबर जो होता है वो इक्विनॉक्स होता है, यानी तब दिन और रात बिल्कुल बराबर होते हैं। ओके, ये दो दिन होते हैं पूरे साल भर में जब दिन और रात एकदम सिमिलर होते हैं, तो वो भी इम्पोर्टेंट होती है। अगर आप यहाँ पे ट्वेंटी सितंबर को देखें, ट्वेंटी सितंबर के दूसरे दिन बहुत बड़ा गैप अप मार्केट ओपन हुआ और वहीं से ऊपर निकल गया। और ट्वेंटी सितंबर के जो लो बना था, ओके, 22 सितंबर का जो लो बना था वहीं से सपोर्ट लेके मार्केट फिर से ऊपर निकल गया। और उसका जो सपोर्ट था वो इतना इंपॉर्टेंट था, ये हेड एंड शोल्डर का जो नेकलाइन क्रिएट हुआ था उसको ब्रेक करने के बाद हम और ज़्यादा बेरिश हो गए। और वहाँ पर से जब मार्केट रिट्रेस भी हुआ तो उसी के आसपास से मार्केट अभी फिर से नीचे जा रहा है। तो वहाँ पे जो इन special dates पे जो प्राइस होती है वो प्राइस भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, ये आप इस चार्ट से क्लियरली देख सकते हैं।
और एक बात दोस्तों, यहाँ पे देखिए सेवनटीन्थ मई को हमने मार्क किया है। सेवनटीन्थ मई को अगर आप देखें मार्केट बुलिश था, उस दिन कोई बहुत बड़ा मूव नहीं हुआ, लेकिन यहाँ से जो डाउन ट्रेंड चल रहा था दोस्तों, आप ये देख सकते हैं क्लियरली एक डाउन ट्रेंड चल रहा था। उस ट्रेंड लाइन को इसने दूसरे दिन ब्रेकआउट दिया और वहाँ से फिर इसने दो तीन दिन के बाद सपोर्ट लिया। तो अगर आप देखें ये जो बॉटम बना है इसको मार्केट ने आज तक क्रॉस नहीं किया है, ब्रेक नहीं किया है। वहाँ से जब ये ऊपर निकला तो बहुत ही अच्छा एक ट्रेंड हमें मिला। और एक बात हम देखें, फिर से आप देखिए ट्वेंटी दिसंबर को ये बिग कैंडल बनी है, बिग रेड कैंडल, और यहाँ से जो ट्वेंटी दिसंबर और लो बना, ये भी इतना इंपॉर्टेंट बॉटम है कि ये अभी तक ब्रेक नहीं हुआ है। निफ्टी को हम देख रहे हैं फिर से एक बार ट्वेंटी अक्टूबर, ट्वेंटी अक्टूबर को एक red candle, big red candle, काफ़ी डाउन मूवमेंट। उसके दो तीन दिन ही बाद दूसरे तीसरे ही दिन मार्केट ने बॉटम क्रिएट किया, ये बॉटम भी अभी तक ब्रेक नहीं हुआ है। उसके बाद ट्वेंटी सितंबर देखिए तीन चार दिन लगातार गिरावट। और एक बात दोस्तों, ये डेट्स की एक बात आपको बता दूं, ज़रूरी नहीं कि बिल्कुल उसी डेट्स पे एग्जैक्ट उसी दिन वो मूव हो, एक दो दिन आगे पीछे ये होता है या फिर दो चार दिन आगे पीछे होता है। अगर आप देखें यहाँ पे ट्वेंटी सितंबर के बाद दो तीन दिन बाद यहाँ पे इसने लोवेस्ट लो लगाया और ये बॉटम भी अभी तक ब्रेक नहीं हुआ है। तो ये यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं दोस्तों, लॉन्ग टर्म हमें जब भी इन्वेस्ट करना है या फिर पोजिशनल ट्रेड्स जब हमें क्रिएट करने हैं तो यहाँ पे आपको कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप यहाँ पे देखें, यहाँ पे हम कोई इन्वेस्टमेंट्स नहीं करेंगे यहाँ पे या, या फिर यहाँ पे, क्योंकि हम जानते हैं कि स्पेशल डेट आने वाली है तो तब तक हम वेट कर ले, क्योंकि वहाँ पे एक बॉटम बन सकता है। जैसे कि मैंने अभी आपको निफ्टी में बताया, दिसंबर आ रहा है, ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर आ रहा है, इसलिए मैंने मार्केट में गिरावट होते हुए भी बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट्स कहीं पे नहीं की है। मैं उस डेट्स को मैं उस डेट को क्रॉस होने दूंगा, मुझे लगता है उसके एक दो दिन चार आगे पीछे बॉटम बनेगा, उसके बाद ही हम इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करेंगे लॉन्ग टर्म के लिए भी। और एक बात दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं जो क्रैश हुआ 2020 में, उसका बॉटम जो बना 20 मार्च के 20 मार्च के एक दो दिन लेट, या I think 23 मार्च के पास उसका बॉटम बना। तो यहाँ पे भी जो क्रैश में बहुत अच्छी गिरावट हुई। बहुत सारे लोगों को अगर इन्वेस्ट करना होता है तो कुछ लोगों ने यहाँ पे ये जो ग्रीन कैंडल बनी बिग, वहाँ पे इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर दिया होगा, ओके, क्योंकि यहाँ से उनको लगा होगा इतनी बड़ी ग्रीन कैंडल बनी है डेली, यानी अभी मार्केट में बुलिश मूव आ गया। लेकिन अगर हम इन स्पेशल डेट्स के बारे में जानते हैं तो मैंने 20 मार्च को अच्छे से क्रॉस होने दिया। 20 मार्च के दूसरे तीसरे दिन जब इसने लोवेस्ट लो लगाया है, देखिए दोस्तों ये कोइंसिडेंस नहीं हो सकता, ये डेट हमें पहले से पता थी। तो ये डेट जब क्रॉस हुई यहाँ से, और मैं ये भी नहीं कहूँगा कि मैंने बिल्कुल यहाँ से सब इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करी, लेकिन यहाँ से जब ये ऊपर गया, रिट्रेस हुआ, यहाँ से फिर सपोर्ट लेने लेके ये ऊपर गया, यहाँ से फिर सपोर्ट लेके जब ये ऊपर गया तब हमने इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करी। और आप एक बात नोटिस कर सकते हैं, यहाँ पे इन्वेस्ट करने वाला अभी तक कहीं पे भी लॉस में नहीं है। यहाँ पे इन्वेस्ट करने वाला कभी लॉस नहीं है बिल्कुल भी, क्योंकि वहाँ से अगर आप देखें निफ्टी कितना ऊपर आ चुका है। तो ये अगर आप स्पेशल डेट्स जानते हैं तो ये आपको एक बेनिफिट मिलता है कि आप बॉटम्स के आसपास या फिर टॉप्स के आसपास प्रॉफिट बुक कर सकते हैं और बॉटम्स के आसपास आप पोजीशंस क्रिएट कर सकते हैं। और अक्टूबर के बारे में हमें पता था, इसलिए अक्टूबर मंथ लगते ही हमने 17,500 आसपास वहीं पे कुछ तो भी प्रॉफिट बुक कर लिया था। हमने 18,500 में कोई प्रॉफिट बुकिंग नहीं की है और वो कोई कर भी नहीं सकता इतना परफेक्टली। तो ये सब डेट्स है दोस्तों, आपको इन्हें नोट करना है। मैं आपको सारी डेट्स एक बार फिर से बताता हूँ। 21 दिसंबर, 21 जून, 20 मार्च, 22 सितंबर, उसके बाद है 28 अक्टूबर, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है दोस्तों, सेवनटीन्थ मई। और एक बात दोस्तों, जो फुल मून और न्यू मून होता है वो भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, यानी कि अमावस और पूर्णिमा, तब भी बहुत बड़े मूव हम देख सकते हैं। और जो इक्लिप्स होते हैं यानी ग्रहण, चंद्र ग्रहण हो या फिर चाहे सूर्य ग्रहण हो, तब भी मार्केट में बहुत बड़ा मूव दिखता है। उसके पीछे प्योर साइंस है, वो मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना चाहता हूँ, आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज वरना हो जाएंगे। तो वो भी आपको मार्क करना है। जब भी अमावस पूर्णिमा हो उस दिन आपको ऐसी वर्टिकल लाइंस आपको चार्ट पे ड्रॉ करके रखनी है, जैसे कि हमने अभी 21 दिसंबर की लाइन वर्टिकल उस डेट पे ड्रॉ करके रखी है चार्ट पे, तो उससे आपको ज़रूर बेनिफिट होगा। और ट्रेंडिंग मंथ जो होते हैं दोस्तों वो है जनवरी और फरवरी और जुलाई और अगस्त। ये चार महीने ट्रेडर्स का फुल सीजन होता है दोस्तों। अगर आप कोई कपड़े बेचने वाले को पूछेंगे कि वो दिवाली या फिर ईद के दिन छुट्टी मनाए, तो वो आपको बताएगा कि ये बहुत बड़ी गलती है, क्योंकि वो सीज़न है, तब हर कोई नए कपड़े खरीदता है, शॉपिंग करता है। तब अगर गारमेंट्स वाले लोग छुट्टी मनाएंगे तो वो बहुत बड़ी मिस्टेक होगी। वैसे ही हम ट्रेडर्स के लिए ये सीज़न है दोस्तों। ये चार महीने भी आप सिर्फ ट्रेड करते हैं तो भी आप बहुत सारे लोगों से ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं, बहुत सारे जॉब्स या फिर बहुत सारे बिजनेस ओनर्स से भी आप बहुत अच्छा पैसा बना सकते हैं, सिर्फ ये चार महीने भी आप अगर ट्रेडिंग करेंगे तो। तो अभी दिसंबर ख़त्म होने वाला है, जनवरी और फरवरी का हमारा सीज़न आने वाला है, तब मैं आपको ज़रूर प्रॉफिट करके दूंगा। अपने दोस्तों के साथ भी ये वीडियो और हमारे चैनल को शेयर करिए। अगर आप चाहते हैं कि आपके दोस्त भी प्रॉफिट करें ट्रेडिंग से, उनका भी बेनिफिट हो, तो आप उनके साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करिए, ये मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा। और एक बात, आपके दोस्त आपको ज़रूर थैंक्स कहेंगे, क्योंकि उनको भी बहुत अच्छा कंटेंट यहाँ से मिलेगा। और आप हमारे ट्रेड्स की एक्यूरेसी जानते हैं, क्योंकि हम टेक्निकल एनालिसिस के साथ बहुत सारी चीज़ों का कॉम्बिनेशन करके हम ट्रेड्स निकालते हैं। तो ये चार महीने आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करने हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। हमारे वीडियोस देखते रहिए, मैं आपको और बहुत सारी चीज़ें फ्री में सिखाने वाला हूँ। Thank you so much. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, अपने दोस्तों से बिल्कुल शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.